पिछले काफी समय से देखा जा रहा है कि सोशल मीडिया पर boycott बॉलीवुड लगातार ट्रेंड कर रहा है, जिसके चलते कई फिल्में इस boycott ट्रेंड की भेंट भी चढ़ चुकी हैं। मौजूदा समय में सुपरस्टार शाहरुख खान की अपकमिंग फिल्म पठान को लेकर भी सोशल मीडिया पर काफी कुछ देखने को मिला था। बीजेपी नेता नरोत्तम मिश्रा पहले ही इस फिल्म के गाने और एक्ट्रेस दीपिका पादुकोण की भगवा बिकिनी को लेकर आपत्ति जता चुके हैं और इसी बीच पठान की रिलीज से पहले देश के प्रधानमंत्री narendra modi ने अपनी पार्टी के कार्यकर्ताओं और नेताओं को फिल्मों के बारे में न बोलने को लेकर नसीहत दी है। दरअसल पीटीआई की रिपोर्ट के मुताबिक प्रधानमंत्री narendra modi ने मंगलवार को बीजेपी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी बैठक के दूसरे दिन के दौरान बीजेपी कैडर को बड़ा संदेश दिया है और इस मीटिंग में pm narendra modi ने सभा से कहा, किसी को भी फिल्में जैसे अर्थहीन मसले पर अपनी गैर जरूरी कमेंट करने की कोई भी जरूरत नहीं है और साथ ही इस मामले से जितना बचा जाए उतना ठीक है। इन टिप्पणियों ने पार्टी के विकास के एजेंडे को ठंडे बस्ते में डाल दिया है। मालूम हो, बीते समय में भारतीय जनता पार्टी के कई नेताओं की ओर से फिल्मों को लेकर कई विवादित बयान आ चुके हैं, जिसकी वजह से काफी विवाद हुआ और ऐसे में pm narendra modi के इस बयान के बाद क्या boycott बॉलीवुड ट्रेंड पर फर्क पड़ेगा, ये तो देखना दिलचस्प होगा। आपको बता दें, शाहरुख खान की फिल्म पठान को लेकर देश के अलग अलग राज्यों में जमकर विरोध हुआ था, जिसके चलते पठान की रिलीज के दिन बवाल होने की उम्मीद है। लेकिन अब देश के प्रधानमंत्री narendra modi के इस बयान के बाद बवाल होने की संभावना बेहद कम हो जाएगी, क्योंकि उनके इस ताजा बयान का असर हर किसी पर देखा जा सकता है। हालांकि pm modi के इस बयान के बाद भविष्य में आने वाली बॉलीवुड फिल्में किसी का भाई किसी की जान, सेल्फी और जवान जैसी फिल्मों को भी boycott बॉलीवुड ट्रेंड से राहत मिल सकती है।